फ्रेंड्स, क्या हाल चाल दोस्तों, आज हम यहाँ पे question of the day में एक मेथड सीखेंगे। तो मेथड कुछ इस तरीके से, सपोज करो मेरे पास एक डिफरेंशियल इक्वेशन है d n y upon d x n is equal to f of x. अब बात आती है हम इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हम सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, इंटीग्रेशन मेथड का यूज करेंगे। तो यहाँ पे हम करते क्या है, तो यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं तो हम यहाँ पे यूज करेंगे सक्सेसिव इंटीग्रेशंस का, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका सॉल्यूशन होगा हम उसमें क्या करते हैं, हम यहाँ पर यूज करेंगे यूज सक्सेसिव इंटीग्रेशन मेथड। हम यहाँ पर इस मेथड का यूज करेंगे, मतलब है ना, हम यहाँ पे लगातार इंटीग्रेशन करते जाएंगे जब तक हमको yx की वैल्यू नहीं मिल जाती। जरा सपोज करो मेरे पास dy upon D x लिखा है और is equal to यहाँ पे सम कांस्टेंट है, तो मैं क्या करूँ, जस्ट इसको इंटीग्रेट कर दूंगा तो मेरे को yx मिल जाएगा। इसी तरीके से अगर मेरे पास d two y upon d x two लिखा है तो मैं उसको दो बार इंटीग्रेट कर दूंगा। इसी तरीके से अगर मेरे पास सपोज करो यहाँ पर मेरे को n दे रखा है तो मैं उसको n times यहाँ पे क्या करूंगा, इंटीग्रेट करूंगा। तो मतलब क्वेश्चन में आपको डिफरेंशियल इक्वेशन दी गई है, लेकिन हमको करना क्या है, इंटीग्रेशन, ठीक है। यहीं पे आकर हम लोग ब्लॉक हो जाते हैं। अब सपोज करो मेरे पास एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है आपके पास, तो मैं क्वेश्चन लिख देता हूं। ये मेरे पास क्वेश्चन है d two y upon d x two और is equal to x e की पावर x। अब बात आती है कि इसका सोल्यूशन क्या होगा। अब देखो अगर आप वहां पे इस क्वेश्चन को अगर सॉल्व करने बैठोगे तो ये किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन से सॉल्व नहीं हो सकता, किसी भी सॉल्यूशन इसका कोई भी यहाँ पे नहीं होगा। हमको क्या करना पड़ेगा, इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा और इंटीग्रेट करके हम इसका सॉल्यूशन यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखो क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको दो बार इंटीग्रेट करेंगे। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे integrate with respect to x, तो यह हो जाएगा हमारे पास d two y upon d x two is equal to x e की power x into d x. तो यहां से मैं इसको लिख सकता हूं d y over d x is equal to, अब ये होगा x e की पावर x, इसको मैं ऐसे लिखूंगा, और माइनस e की पावर x plus का सी वन। एक बार आप इसका इंटीग्रेशन चेक कर लेंगे, x e की पावर x, वैसे मेरे ख्याल से सही लिखा है। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर इसका अगेन मैं इसका फिर से यहाँ पे इंटीग्रेशन करूंगा, again integrate with respect to x। तो ये हो जाएगा dy over dx is equal to x और x e की पावर x minus e की power x plus c one और ये होगा हमारे पास dx। तो यहां से ये आ जाएगा y is equal to, अब देखो x e की पावर x का करेंगे तो वापिस से यही मिलेगा मेरे को, फिर मैं इसका करूंगा तो माइनस का e की पावर x मिलेगा, फिर इसका करेंगे तो प्लस का सी वन एक्स और एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट सी टू आ जाएगा। तो यहां से y is equal to ये हो जाएगा, देखो ये x e की पावर x है तो ये तो ऐसे ही रहेगा x e की पावर x, तो माइनस का टू e की पावर टू एक्स प्लस का सी वन एक्स और प्लस का सी टू। अब यहां से यह हो जाएगा y is equal to, अब आप चाहो तो इसमें से e की पावर x common ले सकते हो जो कि मैंने ले लिया है, और प्लस का सी वन एक्स और प्लस का सी टू। तो ये हमारे पास इस तरीके से निकल कर आ चुका है। तो ये क्या है इसका सॉल्यूशन। तो इसका जो सॉल्यूशन निकल के आया वो आया x minus two e की power x c one x और प्लस का सी टू। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या है हमारे पास इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। ये क्या है इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में दिए जाते हैं। अब मैं आपके लिए एक होमवर्क लेके आया हूं। तो होमवर्क में क्या है, होमवर्क में यह है कि आपको यहाँ पर d की power four y d x की power four is equal to sine x, आपको यहाँ पर इसका सॉल्यूशन बताना है क्या होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये आप लोगों के लिए होमवर्क है और इसका आंसर आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सही है, बाय बाय। ठीक है, बाय बाय।